झारखंड राज्य सरकार ने प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में छब्बीस हज़ार पदों के सापेक्ष शिक्षक भर्ती की घोषणा की है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। 8 अगस्त 2023 से आवेदन प्रारंभ हो रहे हैं। इसी के बीच ऑफिशियल नोटिफिकेशन में एक ऐसा पॉइंट मेंशन किया गया है जिसके वजह से झारखंड के मूल निवासी वाले अभ्यर्थी भी आवेदन करने के लिए पात्र नहीं है। इसके लिए जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो झारखंड राज्य के अभ्यर्थी हैं उन्होंने माननीय झारखंड हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है सीटेट को मान्य करने के संदर्भ में। इसके संबंध में एक सुनवाई हुई है जिसको लेकर के क्या कुछ कोर्ट के द्वारा कहा गया है, इसके बारे में डिटेल में जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आप झारखंड या फिर इसके बाहर के राज्य के अभ्यर्थी हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे जो कि रांची से प्रकाशित हुआ है। कोर्ट ने पूछा शिक्षक भर्ती में सीटेट पास को मौका है या नहीं। यहाँ पर जल्दी से एक बार पूरे आर्टिकल को पढ़ लेते हैं। देखिए, झारखंड हाईकोर्ट ने मंगलवार को सीटेट पास अभ्यर्थियों को जेटेट की तरह मान्यता देने संबंधी मामले में दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। याचिका में झारखंड सरकार के द्वारा शिक्षक नियुक्ति में भाग लेने की अनुमति देने और शीघ्र जेटेट परीक्षा लेने की मांग की गई है। चीफ जस्टिस श्री संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने सुनवाई के दौरान राज्य सरकार के अधिवक्ता से यह जानना चाहा कि क्या राज्य में हो रही शिक्षक भर्ती नियुक्ति प्रक्रिया में जेटेट पास अभ्यर्थियों की तरह ही सीटेट पास अभ्यर्थियों को मौका दिया जा रहा है या किसी अन्य राज्य से पास टेट अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जा रहा है अथवा नहीं। इस पर सकारात्मक जवाब नहीं मिलने पर अदालत ने अधिवक्ता को राज्य सरकार से अनुरोध लेकर के कोर्ट को अवगत कराने का निर्देश दिया है। अब इस मामले की जो अगली सुनवाई है वो 18 अगस्त 2023 को होना प्रस्तावित है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको सूचित किया था कि जेटेट अनिवार्य मांगा गया है और वर्ष 2016 के बाद से झारखंड में कोई भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की परीक्षा हुई ही नहीं है। वहीं पर राज्य सरकार अभ्यर्थियों को ये कहकर के उन्हें आश्वासन दे रही है कि इसके बाद जो शिक्षक भर्ती आएगी उसमें हम जेटेट और सीटेट को अलाउ कर देंगे। यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि अभ्यर्थी इस बात को भली भांति समझते हैं कि 2016 के बाद जब ये टेट नहीं करा पा रहे हैं तो शिक्षक भर्ती अब इसके बाद कितने सालों में होगी वो भी एक तरीके से भविष्य के गर्त में है। आप लोगों ने देखा होगा जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में 2017 बैच को जब उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती कंप्लीट हो रही थी या फिर नोटिफिकेशन जारी किया गया, तब अभ्यर्थियों ने इसका विरोध किया और शिक्षा के अधिकारियों से जब अपनी बात रखी कि हमें भी इस शिक्षक भर्ती में शामिल कराइए, थोड़ा सा भर्ती को डिले करके, उस समय 2017 बैच को ये आश्वासन दिया गया कि ये कोई अंतिम भर्ती थोड़ी है, इसके बाद फिर भर्ती आएगी, उसमें आप शामिल हो जाइएगा। उस बात को लेकर के आज पाँच साल हो चुके हैं। अभ्यर्थी अधिकारियों के उस स्टेटमेंट को और ऑफिशियल वेबसाइट को इसी उम्मीद में रोज देखते हैं कि कब नोटिफिकेशन जारी होगा। नोटिफिकेशन तो छोड़िए, एक पॉजिटिव स्टेटमेंट तक शिक्षा के अधिकारियों के द्वारा नहीं आ पा रहा है। यही हालत झारखंड में भी है, वहां पर भी ये आश्वासन दिया जा रहा है कि इस भर्ती के बाद जो भर्ती होगी उसमें हम सीटेट और जेटेट करा करके सभी अभ्यर्थियों को मौका देंगे।
तो सभी अभ्यर्थी अब इन सभी चीज़ों को समझ चुके हैं कि शिक्षक भर्ती जो होती है वो पंचवर्षीय योजना होती है। पाँच साल से पहले शिक्षक भर्ती की राह बहुत ही मुश्किल है। इसीलिए अभ्यर्थी माननीय कोर्ट का हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए हैं और माननीय हाई कोर्ट से गुहार लगा रहे हैं कि एटलीस्ट आप सीटेट को अलाउ करिए और अगर नहीं अलाउ करते हैं तो जेटेट की परीक्षा एक बार फिर से कंडक्ट की जाए, उसके आधार पर फिर नोटिफिकेशन जारी किया जाए शिक्षक भर्ती का और उसके आधार पर आवेदन लिए जाए। निश्चित तौर पर ये उनकी मांग जायज है। एनसीटी की गाइडलाइन का भी पूरी तरीके से उल्लंघन किया जा रहा है राज्य सरकार के द्वारा, क्योंकि एनसीटी की गाइडलाइन ये कहती है कि आप साल में दो बार परीक्षा का कंडक्ट कराएंगे, टेट की परीक्षा का, और अगर दो बार नहीं कंडक्ट करा पा रहे हैं तो एटलीस्ट आप सीटेट को अलाउ करिए। देखिए, बिहार राज्य सरकार ने भी वहाँ की बीटेट परीक्षा जो है 2019 के बाद से कंडक्ट नहीं कराई है, लेकिन वहाँ की राज्य सरकार इस सभी चीज़ों को समझ रही है कि अगर हम अपने यहाँ जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट कंडक्ट नहीं करा रहे हैं तो एटलीस्ट सीटेट को तो अलाउ करना पड़ेगा। हम अपने यहाँ करा नहीं रहे हैं और केंद्र वाले को मौका नहीं दे रहे हैं, तो ये तो बहुत नाइंसाफ़ी अभ्यर्थियों के साथ। निश्चित तौर पर इसमें बहुत जल्द आपको बड़ा फैसला देखने को मिलेगा कि सीटेट को अलाउ किया जा सकता है। पूरी तरीके से ये इनके फेवर में फैसला आने वाला है, क्योंकि राज्य सरकार की गलतियों का खामियाजा 2016 के बाद से जो बीएड बीटीसी कंप्लीट कर चुके अभ्यर्थी हैं वो क्यों भुगते हैं। इसके अलावा अन्य राज्य के अभ्यर्थियों की बात करें तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में केवल भारत का निवासी होना अनिवार्य मांगा गया है, झारखंड का निवासी नहीं मांगा गया, यानी डोमिसाइल ला, नीति लागू नहीं है, यानी अन्य राज्य के अभ्यर्थी पूरी तरीके से पात्र हैं। लेकिन अन्य राज्य के अभ्यर्थी पात्र होते हुए भी आवेदन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि रास्ते तो तभी खुलेंगे ना जब सीटेट अलाउ किया जाएगा। तो अन्य राज्य के अभ्यर्थियों के लिए भी ये मामला जो कि माननीय झारखंड हाईकोर्ट में चल रहा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगली सुनवाई 18 अगस्त 2023 को होने जा रही है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।